तो BJP की तरफ से आठवां कैंडिडेट आज आ गया जिसकी चर्चा थी और उसकी वजह भी बन रही थी। जिस तरीके से स्वामी प्रसाद मौर्य ने मोर्चा खोला और पल्लवी पटेल ने कह दिया कि वो वोट नहीं करेंगी, तो ऐसा लगने लगा कि समाजवादी पार्टी का जो तीसरा कैंडिडेट है वो वल्नरेबल है, वो कैंडिडेट हार सकता है और BJP यहां पर अपने लिए मौका देख रही है। तो उन्होंने पार्टी के भीतर धन्ना सेठ माने जाने वाले संजय सेठ को उतार दिया है। संजय सेठ कभी समाजवादी पार्टी के शीर्ष नेताओं के बड़े ही करीबी हुआ करते थे। संजय सेठ बहुत बड़े बिल्डर हैं और संजय सेठ बहुत बड़े धन्ना सेठ भी हैं। लखनऊ और उत्तर प्रदेश में आ, उनकी कंस्ट्रक्शन कंपनी बहुत बड़ी मानी जाती है और लखनऊ में तो उसका बहुत बड़ा नाम है, बहुत अच्छा खासा नाम है। तो हजारों करोड़ की संपत्ति के मालिक हैं। कभी समाजवादी पार्टी के कोषाध्यक्ष हुआ करते थे और मुलायम सिंह यादव से लेकर पूरा यादव परिवार, या यूं कह लें वो पूरे यादव परिवार के बेहद करीबी थे। तो आप अंदाजा लगाइए कि कुछ साल पहले तक समाजवादी पार्टी का जो शख्स लेखा जोखा रखता हो, समाजवादी पार्टी के पैसे का जो हिसाब किताब जानता हो, कुछ साल पहले BJP ने उन्हें तोड़ लिया था और BJP ने उनसे इस्तीफा दिलवाकर उन्हें दोबारा राज्यसभा भेजा था। लेकिन हाल में जब उनकी राज्यसभा की पूरी मियाद पूरी हो गई, उनका कार्यकाल पूरा हो गया, तो BJP ने उन्हें दोबारा अपना आ, अपना टिकट नहीं दिया, उन्हें सद, उन्हें सदस्यता के लिए उनका नाम आगे नहीं किया था। लेकिन यह मौका दिख गया और संजय सेठ समाजवादी पार्टी को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, उसके इंस एंड आउट को बहुत बढ़िया से जानते हैं, उनके सभी बड़े छोटे नेताओं से उनके संबंध हैं, इसलिए क्योंकि लखनऊ में सियासत भी उन्होंने की है और लखनऊ में बिजनेस भी उनका है। ऐसे में समाजवादी पार्टी के इस पुराने चेहरे की BJP में अचानक पूछ इसलिए बढ़ गई क्योंकि अब समाजवादी पार्टी को तोड़ करके ही, यानी कि उनके विधायकों को अपनी तरफ ला करके ही आठवीं सीट BJP जीत सकती थी। और जहां-जहां कहते हैं कि साम दाम दंड भेद जिसकी जरूरत इस आठवें उम्मीदवार को जिताने के लिए होगी, उसके लिए संजय सेठ ही सबसे मुफीद थे। तो संजय सेठ ने आज पर्चा भर दिया। आज पर्चा भरने का आखिरी दिन था, लेकिन अब समीकरण कैसे बदल रहे हैं, समीकरण कैसे फिट होंगे, हम आपको ये बताने जा रहे हैं। तो समाजवादी पार्टी के भीतर संजय सेठ के BJP की तरफ से चुनाव में आने के बाद ही एक तरीके का कह सकते हैं कि हलचल मची हुई है कि आखिर सपा को कौन-कौन ऐसे विधायक हैं जो धोखा दे सकते हैं, जो डिच कर सकते हैं, या फिर समाजवादी पार्टी 111 के अपने आंकड़े तक पहुंच ही नहीं पाएगी, क्योंकि सपा को 111 विधायक या 111 वोट प्रथम वरीयता के फर्स्ट प्रेफरेंस के चाहिए। और अगर हम उसका गणित समझें तो समाजवादी पार्टी के पास कुल 108 विधायक हैं और 108 विधायकों में भी कुछ जेल में हैं। रमाकांत यादव जेल में है, इरफान सोलंकी जेल में है, तो ये आंकड़ा घटकर 208 से 206 तक पहुंच जाता है। कांग्रेस का समर्थन अगर उन्हें मिलता है तो फिर ये 208 तक जाता है, लेकिन फिर भी 211 यानी कि कम से कम तीन सीटें, तीन वोट और उन्हें चाहिए होगा। दूसरी तरफ अगर सैंतीस, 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 तीन अगर उनके कैंडिडेट जीतने हैं तो समाजवादी पार्टी को पहले और अपने दूसरे जो उनके कैंडिडेट हैं उन्हें जिताने के लिए वो एक्स्ट्रा सरप्लस जो एक्स्ट्रा वोट भी उनको आवंटित करती है। ऐसे में पहले और दूसरे नंबर पर जो होंगे उनके लिए सैंतीस से ज्यादा वोट समाजवादी पार्टी ने उनके लिए रख रखे होंगे कि कहीं उनमें ही खेल ना हो जाए। इसलिए ऐसा माना जा रहा है कि कम से कम पांच से छह ऐसे ऐसे वोट हैं जो समाजवादी पार्टी को कम पड़ सकते हैं, और छह वोट अगर समाजवादी पार्टी को फर्स्ट प्रेफरेंस के कम पड़े तो BJP के पास 29 सरप्लस वोट हैं और उन्हें तीन या चार, चार या पांच अगर उनके पास आ, वोट और ऐड हो जाते हैं तो वो अपना उम्मीदवार जिता ले जाएंगे, क्योंकि बाकी उनके पास जो दूसरी वरीयता के वोट हैं वो 288 होंगे और समाजवादी पार्टी के पास 108 होंगे। तो ये आंकड़ा कैसे है इसको भी समझ लीजिए। सपा के पास इस वक्त 108 सीट है, जिसमें से दो जेल में है, और अगर जेल में मौजूद दोनों विधायकों को अगर वोट करना है तो पहले अदालत की अनुमति लेनी होगी। और अगर हम इतिहास देखें तो आजम खान को भी जब वोट करना था पिछली बार विधान परिषद के चुनाव में, तो वो जेल से नहीं आ पाए थे, यानी कि बहुत मुमकिन है कि शायद ये दो लोग वोट ना कर पाएं। उधर BJP का आंकड़ा समझ लीजिए, BJP के पास इस वक्त एक सौ बावन विधायक हैं, एक सौ बावन वोट हैं। इसके अलावा BJP के पास तेरह वोट आ, अपना दल एस का है, छह वोट निषाद पार्टी का है, छह वोट उनके पास ओम प्रकाश राजभर का है, और माना जा रहा है कि दो वोट जो कि जनसत्ता पार्टी है उसकी भी, उसका भी दो वोट उन्हें मिलेगा। तो कुल मिलाकर के और इसके अलावा आरएलडी जो एनडीए में आ चुकी है उसके नौ वोट भी एनडीए के साथ होंगे। तो कुल मिलाकर दो सौ अट्ठासी वोटों का BJP का गणित बैठ रहा है। लेकिन समाजवादी पार्टी को लगता है कि वो BJP के भीतर डिफेक्शन कराने में सफल होगी। BJP नहीं, एनडीए के भीतर। कैसे? तो छह में तीन जो कि ओम प्रकाश राजभर की पार्टी के हैं, वो मूलतः समाजवादी पार्टी के हैं, समाजवादी पार्टी के चेहरे हैं, समाजवादी पार्टी के नेता हैं जो ओम प्रकाश राजभर की पार्टी से जीतकर विधायक बने हैं। और नौ विधायकों में से चार विधायक जो कि आरएलडी के हैं, वो भी समाजवादी पार्टी के, आ, के नेता रहे हैं और सिर्फ आरएलडी के टिकट पर जीते हैं। ऐसे में सपा को लगता है कि वो भी BJP के एनडीए के भीतर अपना डिफेक्शन कराने में सफल रहेगी, यानी कि ये डिफेक्शन का खेल खूब होगा। लेकिन क्या सचमुच ये संभव है इस सरकार के रहते हुए और इस चुनाव में, जबकि हर शख्स को अपना वोट दिखा कर देना होता है, यानी कि जो भी अपना वोटिंग करने जाएगा वो अपने जो नेता होंगे उन्हें अपना वोट दिखाएगा, तब जाकर वोट करेगा। ऐसे में आरएलडी के बेशक जो चेहरे हैं, जो आरएल जो सपा के रहे हैं, उनके लिए डिफेक्शन करना बड़ा मुश्किल होगा। वैसे ही ओम प्रकाश राजभर के नेताओं के लिए भी डिफेक्शन करना मुश्किल होगा। और अगर एनडीए ने अपने उस आ, कह सकते हैं कि उस ग्रुप को बचा लिया और अपना वोट करा लिया, तो संजय सेठ का जीतना लगभग तय हो जाएगा, क्योंकि 111 में से 4-5 पहले से कम है, चार पाँच अगर जेल को भी जोड़ लें तो पहले से कम है, और पल्लवी पटेल अगर उन्होंने वोट नहीं किया तो मान लीजिए कि फिर बहुत मुश्किल लड़ाई होगी समाजवादी पार्टी के लिए अपनी इस आखिरी सीट को निकालना। तो कुल मिलाकर संजय सेठ का दांव BJP ने आ, सियासी तौर पर एक देखा जाए तो बड़ा चाल BJP ने चली है, और अब बहुत कुछ दारोमदार जब साम दाम दंड भेद का होता है और उसमें भी लक्ष्मी के साथ, तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि फिर जीत कहाँ ठहरती है।